1990s, the decade that changed India forever. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, इतिहास के पन्नों को पलटने पर हमें दुनिया भर में कई ऐसे इवेंट्स मिलते हैं जिन्होंने समूचे विश्व को हमेशा के लिए बदल दिया। फर्स्ट सेंचुरी एडी में क्रिश्चियनिटी और सातवीं शताब्दी में इस्लाम का जन्म हो या 1453 में कॉन्स्टेंटिनोपल पर ऑटोमन टर्क्स का कब्जा, 18वीं शताब्दी की औद्योगिक क्रांति या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो या फिर 20वीं शताब्दी के रशियन रेवोल्यूशन और दो विश्व युद्ध, ये सब विश्व इतिहास को बदलने वाले कुछ मेजर इवेंट्स रहे हैं। ऐसे ही कुछ ट्रांसफॉर्मिंग इवेंट्स हमारे देश ने भी देखे जिन्होंने आज के भारत को आकार दिया। विभाजन से लेकर पोखरण और कारगिल से लेकर डिजिटल इंडिया मिशन तक हर इवेंट ने भारत को बदला है। लेकिन आज की कहानी किसी एक इवेंट की नहीं, बल्कि एक पूरे दौर की है जिसने भारत के राजनैतिक, सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था को सबसे ज्यादा इंपैक्ट किया। आज की कहानी उस दशक की है जिसने एक तरफ भारत में मैसिव पॉलिटिकल चर्निंग को जन्म दिया, लेकिन दूसरी तरफ भारत के इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की नींव भी रखी और उसके तार दुनिया के साथ जोड़ दिए। यह कहानी 20वीं सदी के उस अंतिम दशक की है जब इंडिया ने खुद को रीडिस्कवर किया। आज हम आपको 1990s के भारत की वो दास्तान सुनाएंगे जब उसने मैसिव पॉलिटिकल, सोशल और सोशियो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशंस देखे। चलिए शुरुआत करते हैं एक ब्रीफ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से। बैकग्राउंड, द ग्लोबल ट्रांसफॉर्मेशंस। दोस्तों, आजादी के बाद इंडिया ने एक सोशलिस्ट मॉडल ऑफ डेवलपमेंट अपनाया और फॉरेन पॉलिसी में नॉन अलाइनमेंट के प्रिंसिपल्स पर जोर दिया। ऐसे में इंडिया 1990s तक आइसोलेशनिस्ट माहौल में जी रहा था। पॉलिटिकली 1990s तक कांग्रेस सिस्टम का दौर रहा, जहां more और लेस इंडियन नेशनल कांग्रेस ही नेशनल पॉलिटिक्स का सेंटर कहलाया। पर 1990s में यह सब बदल गया। 90s के दशक तक भारत भले ही आइसोलेशन में रहा, लेकिन वो ग्लोबल पॉलिटिकल चर्निंग से अछूता नहीं था। यही वजह है कि 90s में जब इंडिया में ट्रांसफॉर्मेशंस हो रहे थे, तब ग्लोबल पॉलिटिक्स भी रैपिडली चेंज हो रही थी। कोल्ड वॉर खत्म हो रहा था, इंडिया का दोस्त सोवियत यूनियन कोलैप्स की कगार पर था और कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट आइडियोलॉजी से दुनिया का मोह भंग शुरू हो चुका था। 1989 में जर्मनी में बर्लिन वॉर गिरा दी गई थी और ईस्ट यूरोप में कई नेशंस ने सोवियत से इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी। अमेरिका कोल्ड वॉर का विजय स्तंभ थामे अपनी प्रचंड शक्ति का प्रचार कर दुनिया को लीड करने के लिए तैयार था। दुनिया भर के फिलोसोफर्स ने लिबरलिज्म या उदारवाद और कैपिटलिज्म के विजय की घोषणा कर दी थी।
ग्लोबल पॉलिटिक्स में यूनिपोलैरिटी की नींव रखी जा रही थी, जिसका बादशाह महाशक्ति अमेरिका था। टेक्नोलॉजी ने भी इस दौर में मैसिव ट्रांसफॉर्मेशंस देखे। 1989 में Tim Berners Lee World Wide Web का आविष्कार कर चुके थे, जो जल्दी ही कमर्शलाइज हुआ और इंटरनेट रेवोल्यूशन का जन्म हुआ। सैटेलाइट कम्युनिकेशंस में भी रैपिड डेवलपमेंट्स हो रहे थे, जिससे दुनिया का आइसोलेशन खत्म होने लगा। 1991 का गल्फ वॉर ऐसा पहला वॉर बना जिसे दुनिया भर में लाइव टेलीकास्ट से देखा गया। भारत का नेबर चाइना 1980s में ही वर्ल्ड इकोनॉमी से जुड़ गया था और वो मैसिव इकोनॉमिक बूम से गुजर रहा था। गल्फ वॉर से सीख लेते हुए 1990s में उसने अपनी मिलिट्री में भी रेवोल्यूशनरी बदलाव किए। इंडिया चाइना के साथ 1962 में एक वॉर लड़ चुका था और वो चाइना के एक्सपेंशनिस्ट मिशन से अवेयर था, जिसे काउंटर करने के लिए तैयारी आवश्यक थी। इसलिए 90s के इस रैपिडली चेंजिंग इंटरनेशनल माहौल में इंडिया के लिए बदलाव लाजमी हो गया। इस बदलाव को सीनियर जर्नलिस्ट राजदीप सरदेसाई तीन फोर्सेस से परिभाषित करते हैं, मार्केट, मंडल और मंदिर। तो चलिए इंडिया के ट्रांसफॉर्मेशंस की कहानी की शुरुआत करते हैं। Downfall of Nehruvian socialism and the rise of market. दोस्तों, इंडिया के मार्केट ट्रांसफॉर्मेशंस की बात करें तो इसका ट्रिगर पॉइंट एक नेसेसिटी, अर्जेंसी या फिर क्राइसिस था। 90s की शुरुआत में इंडिया एक सीरियस इकोनॉमिक क्राइसिस में फंस गया, जिसकी नींव 80s में ही रख दी गई थी। 90 करोड़ लोगों के इस बड़े देश के फॉरेन रिजर्व्स में केवल 1.1 बिलियन डॉलर बचा था और वो सिर्फ दो हफ्तों के इंपोर्ट्स को फाइनेंस कर सकता था। सोशलिस्ट आइडियल्स वाला सुपर पावर सोवियत कोलैप्स हो रहा था और ऐसे में इंडिया के पास सिर्फ एक ऑप्शन था, इंडिया को America led free market regime से जोड़ना। होना क्या था? 12 नवंबर 1991 को वर्ल्ड बैंक ने इंडियन गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट पर 500 मिलियन डॉलर्स के स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट लोन्स सैंक्शन किए। आईएमएफ से भी इंडिया ने लगभग 2.2 बिलियन डॉलर्स सिक्योर किए, 67 टन्स गोल्ड के बदले। लेकिन यह सब कंडीशनल था। इन इंटरनेशनल एजेंसीज ने इंडिया को इकोनॉमिक रिफॉर्म्स करने को कहा, जिसके तहत इंडिया ने नेहरूवियन सोशलिज्म को गिव अप कर खुद को ग्लोबल फ्री मार्केट इकोनॉमी में इंटीग्रेट कर लिया। रिफॉर्म्स को liberalisation, privatisation और globalisation या एलपीजी रिफॉर्म्स कहा गया। एलपीजी रिफॉर्म्स के आउटकम्स अच्छे हुए या बुरे, इन पर डिबेट्स आज भी जारी हैं। लेकिन एक बात साफ है कि इन रिफॉर्म्स ने भारतीय अर्थव्यवस्था को रेडिकली ट्रांसफॉर्म किया। रिफॉर्म्स के पहले तीन डेकेड्स तक इंडिया की जीडीपी, जो एवरेज 4.18% से ग्रो हो रही थी, वो रिफॉर्म्स के बाद 6.25% के साथ ग्रो हुई, यानी इंडिया का ओवरऑल वेल्थ बढ़ा। लाइसेंस राज के अबॉलिशन से इंडिया में FDI इनफ्लो भी रैपिडली इंक्रीज हुआ।
1991 में जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट 236 मिलियन डॉलर्स था, वो 2020 में 50 बिलियन डॉलर्स के आसपास रहा। इंडिया के एक्सपोर्ट्स भी रैपिडली ग्रो हुए, जो 1990s में लगभग 17 बिलियन डॉलर्स से बढ़कर 2019 में 324 बिलियन डॉलर्स पहुँच गए। फूड हो या फैशन, मीडिया हो या कंज्यूमर गुड्स, हर सेक्टर के फॉरेन ब्रांड्स और एमएनसीज इंडिया में फैलने लगे। मैकडोनल्ड से लेकर लीवाइस तक और एडिडास से लेकर रीबॉक तक नए एम्प्लॉयमेंट्स और नए नए शहर भी इमर्ज हुए। 1990s के ट्रांसफॉर्मेशन का सबसे बड़ा असर था एग्रीकल्चर से शिफ्ट होकर सर्विसेज लेड इकोनॉमी की तरफ बढ़ना। 1980s में जिस सर्विस सेक्टर का शेयर इंडियन जीडीपी में 40% था, वो अगले दो दशकों में 54% हो गया, जबकि एग्रीकल्चर का जीडीपी शेयर 1980s में 37% से घटकर 2000s में सिर्फ 21% ही बचा और यह ट्रेंड आज भी जारी है। इस सर्विस लेड ग्रोथ के मेन कंट्रीब्यूटर्स आईटी, बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज रहे। सर्विस सेक्टर के राइज के चलते इंडियन एजुकेशन में भी रैपिड चेंजेस हुए। इंजीनियरिंग और एमबीए जैसी डिग्रीज का बोलबाला हुआ और देश भर में जगह-जगह इंजीनियरिंग कॉलेजेस खुले। इंजीनियरिंग के विदिन भी कंप्यूटर साइंस और आईटी जैसे फील्ड्स की डिमांड ज्यादा हुई। इंडिया अपने इस मैसिव टैलेंट पूल और स्किल्ड लेबर के चलते सर्विसेज एक्सपोर्ट में भी मेजर सेंटर बनकर उभरा, जहाँ दुनिया भर के देश सर्विसेज को आउटसोर्स करते हैं। फॉरेन कोलैबोरेशन से इंडिया को न्यू टेक्नोलॉजी का एक्सेस भी मिला, जिसने इनोवेशन को बूस्ट किया। फॉरेक्स रिजर्व्स में भी सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट हुए और आज हमारे रिजर्व्स लगभग 15 महीने के इंपोर्ट्स को सस्टेन कर सकते हैं। पॉवर्टी भी कम हुई। 1994 में 45% जनता बिलो पॉवर्टी लाइन में थी, लेकिन ये 2011 तक 21.9% रह गई। मार्केट के ओपन होने से एक और बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, टेली रेवोल्यूशन। इंडिया में ब्लैक एंड व्हाइट टीवीज पहले से थे, लेकिन जैसे ही 1990s में privatisation और liberalisation हुआ तो कई प्राइवेट चैनल्स इमर्ज हुए। कई ग्लोबल मीडिया कंपनीज भी इंडिया आई और सैटेलाइट टीवी का चलन पूरे देश में फैला। सचिन तेंदुलकर से लेकर शाहरुख खान का सेंसेशन बनकर उभरना इस टेली रेवोल्यूशन के बिना शायद पॉसिबल नहीं था। हालाँकि इस नए ट्रांसफॉर्मेशन का एक मेजर क्रिटिसिज्म यह था कि इसने मिडिल और अपर मिडिल क्लासेस को ही फायदा पहुँचाया, पर गरीब और गरीब होता गया। वर्ल्ड बैंक के हिसाब से 1993 से 2011 के बीच इनइक्वालिटी इंडिया में बढ़ी। ये शायद इसलिए क्योंकि पूरी इकोनॉमी में केवल 17% कंट्रीब्यूट करने वाले एग्रीकल्चर पर आज भी 45% भारतीय पॉपुलेशन डायरेक्टली डिपेंडेंट है।
और स्कॉलर्स कहते हैं कि सर्विस सेक्टर इस पॉपुलेशन को अब्जॉर्ब करने में नाकामयाब रहा। यही वजह है कि कई स्कॉलर्स ने 1990s के बाद के इंडियन इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशंस को जॉबलेस ग्रोथ बताया। खैर, अब बात करते हैं 1990s के पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशंस की, जिसे मंदिर और मंडल वर्ड से जोड़ा जाता है, the Mandal and the Mandir. दोस्तों, जैसा कि हमने देखा कि 1990s तक इंडियन पॉलिटिक्स को कांग्रेस सिस्टम डोमिनेट करता था। इमरजेंसी के बाद ब्रीफली जनता पार्टी की सरकार बनी, पर वो ज्यादा समय तक टिक नहीं पाई। पर 1990s वो दौर था जब कांग्रेस सिस्टम का डोमिनेंस खत्म हुआ और इंडियन पॉलिटिक्स में कई छोटे बड़े राजनीतिक दल इमर्ज हुए। इस पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन के रूट्स असल में 1980s तक जाते हैं, जब मंडल कमीशन ने 52% अदर बैकवर्ड क्लास पॉपुलेशन के लिए 27% रिजर्वेशन की बात कही। 52% पॉपुलेशन एक बड़ा नंबर है। इस ह्यूज पॉपुलेशन के पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन का इंपैक्ट यूपी और बिहार में सबसे ज्यादा हुआ। यूपी और बिहार मिलकर आज इंडियन पार्लियामेंट में 120 एमपीज भेजते हैं और इसीलिए ये स्टेट्स नेशनल पॉलिटिक्स में हमेशा से सेंट्रल रहे। ऐसे में ओबीसी रिजर्वेशन इश्यू से जन्म हुई पॉलिटिक्स ने कई ऐसे रीजनल पावर सेंटर्स को जन्म दिया जिन्होंने कांग्रेस के डोमिनेंस को कम किया। इन रीजनल पार्टीज में यूपी की समाजवादी पार्टी और बिहार की राष्ट्रीय जनता दल अहम है। उधर बोफोर्स स्कैम में एलिगेशंस झेल रही राजीव गांधी सरकार को जनता दल के वीपी सिंह ने 1989 इलेक्शंस में मात दे दी। पावर में आते ही वीपी सिंह ने मंडल रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट किया। फिर क्या था, पूरे भारत में एंटी रिजर्वेशन फोर्सेस प्रोटेस्ट करने लगे, जिसने कहीं ना कहीं कास्ट पोलराइजेशन को बढ़ावा दिया और रीजनल पार्टीज और मजबूत होने लगी। ये एक इंपॉर्टेंट रीजन है जिसके चलते लेट 1980s के बाद आज तक यूपी और बिहार में कांग्रेस का कोई सीएम पावर में नहीं आया। और तो और इन स्टेट्स में डोमिनेंस लूज कर चुकी कांग्रेस फिर कभी फुल मेजॉरिटी के साथ नेशनल पॉलिटिक्स में भी पावर में नहीं आई। 1990s के इस मंडल रेवोल्यूशन ने एक crucial political phenomenon coalition politics को भी जन्म दिया, जो 2014 तक चला। मंडल के साथ मंदिर पॉलिटिक्स का भी इसी दौर में उदय हुआ। कुछ एक्सपर्ट्स तो मंदिर पॉलिटिक्स को मंडल का एंटीडोट भी मानते हैं, क्योंकि 1991 से ही यूपी के अयोध्या में राम मंदिर की डिमांड जोर पकड़ने लगी। 6 दिसंबर 1992 को अयोध्या में बाबरी मस्जिद का डेमोलिशन हुआ। इसने न सिर्फ इंडिया में बल्कि पाकिस्तान और बांग्लादेश में भी कम्युनल पोलराइजेशन को बढ़ावा दिया और पूरे सबकॉन्टिनेंट में जगह-जगह दंगे हुए। मंदिर इशू ने एक और पॉलिटिकल फोर्स को इंडियन पॉलिटिक्स में पावरफुल बनाया।
ये पॉलिटिकल फोर्स थी भारतीय जनता पार्टी। 1984 में केवल दो लोकसभा सीट्स जीतने वाली बीजेपी 1996 में 161 सीट्स के साथ सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनी और 1999 के बाद पूरे पांच साल के लिए पावर में रही। खैर, 1990s में इंडिया की दशकों पुरानी एक समस्या की शक्ल और सूरत भी बदली। यह समस्या थी underworld, communalisation, desperation and terrorism of underworld. दोस्तों, मुंबई के अंडरवर्ल्ड के बारे में कौन नहीं जानता। वैसे तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम पूरे देश में था, लेकिन मुंबई में यह सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट रहा। होता भी क्यों नहीं, मुंबई इंडिया की फाइनेंशियल कैपिटल जो थी। अपनी मैसिव इकोनॉमिक ग्रोथ और अपॉर्चुनिटीज के चलते मुंबई अंडरवर्ल्ड के लिए भी सपनों का शहर था। यही वजह है कि मुंबई अंडरवर्ल्ड का इतिहास आजादी से भी पुराना है। हाजी मस्तान, मुदलियार और करीम लाला जैसे गैंगस्टर्स से शुरू हुआ यह क्राइम दाऊद इब्राहिम और छोटा राजन तक पहुंचा। अंडरवर्ल्ड के लिए इंडिया का ग्लोबल मार्केट से आइसोलेशन और लाइसेंस राज अपॉर्चुनिटी से कम नहीं था। प्रोहिबिटेड गुड्स और लग्जरी फॉरेन आइटम्स की स्मगलिंग इन गैंग्स का सोर्स ऑफ रेवेन्यू था। लेकिन 1990s में जब इंडिया ने इकोनॉमी को लिबरलाइज और ग्लोबलाइज किया तो इंडियन मार्केट फॉरेन गुड्स से भर गया, वो भी चीप रेट्स में। ऐसे में अंडरवर्ल्ड को बड़ा झटका लगा और वो नए तरीकों से पैसे कमाने की सोचने लगा। इसीलिए 1990s में मुंबई अंडरवर्ल्ड अग्रेसिवली एक्सटॉर्शंस और मर्डर्स में इन्वॉल्व हुआ। उसके मेन टारगेट्स बिल्डर्स, बिजनेसमैन और बॉलीवुड थे। टी सीरीज के गुलशन कुमार ने जब एक्सटॉर्शन मनी देने से इनकार किया तो 1997 में उन्हें मार दिया गया। पर शायद मर्डर्स और एक्सटॉर्शंस अंडरवर्ल्ड के लिए काफी नहीं थे और इसीलिए डी कंपनी टेररिज्म में इन्वॉल्व हुई। बाबरी डेमोलिशन के बाद भारत में हुए जगह-जगह राइट से मुंबई भी अछूता नहीं था। दाऊद और छोटा राजन ने बिगड़ते कम्युनल माहौल का फायदा उठाकर अंडरवर्ल्ड को भी कम्युनल लाइंस में बांट दिया। पाकिस्तान और आईएसआई के लिए यह गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, जिसने एक्टिवली दाऊद को मुंबई ब्लास्ट्स के लिए फंड किया। टाइगर मेमन और याकूब मेमन के साथ 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को डी कंपनी ने पूरे मुंबई में 12 बॉम्ब ब्लास्ट्स किए, जिसमें पाकिस्तानी आरडीएक्स का इस्तेमाल हुआ। खैर, 1990s का दौर मार्केट, मंडल और मंदिर के अलावा और भी कई चीजें अपने साथ लेकर आया था। चलिए एक नजर डालते हैं। Rajiv Gandhi assassination, end of a visionary. दोस्तों, 1991 में फॉर्मर पीएम राजीव गांधी का असैसिनेशन भी इस दौर का एक मेजर इवेंट रहा। श्रीलंका 1980s में सिंहला तमिलियन कॉन्फ्लिक्ट के चलते टर्मोइल में था। तमिलियन इंसर्जेंट्स ने एलटीटीई के अंडर श्रीलंकन गवर्नमेंट के खिलाफ युद्ध छेड़ रखा था। इंडिया में तमिल पॉपुलेशन के चलते एलटीटीई लीडर प्रभाकरन को इंडियन सपोर्ट की उम्मीद थी, पर 1987 में इंडिया ने पीस कीपिंग फोर्सेस भेजकर श्रीलंकन गवर्नमेंट को सपोर्ट किया।
पर 1989 में जब राजीव गांधी चुनाव हार गए तो वीपी सिंह ने पीस कीपिंग फोर्स को वापस बुला लिया। लेकिन वीपी सिंह और बाद में चंद्रशेखर ज्यादा दिन सरकार चला नहीं पाए और 1991 में इलेक्शन अनाउंस हुए। राजीव गांधी ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी और खुद को मासेस तक ले जाना शुरू किया, पर किस्मत उनके साथ नहीं थी, क्योंकि श्रीलंकन एलटीटीई को डर था कि अगर राजीव गांधी 1991 में जीत गए तो इंडिया शायद फिर पीस कीपिंग फोर्स भेज देगा। ऐसे में एलटीटीई ने राजीव गांधी को 21 मई 1991 को तमिलनाडु के श्रीपेरुम्बुदूर में असैसिनेट कर दिया। 1990s के ट्रांसफॉर्मेशंस के कई पहलुओं की नींव राजीव गांधी ने 80s में ही रख दी थी, इसीलिए उनकी हत्या ने देश से उसका एक विजनरी नेता छीन लिया। खैर, देश को हताशा की तरफ धकेलने में एक और क्रूशल इवेंट का हाथ रहा। चलते हैं कश्मीर की तरफ। A heaven turns into hell, the thorns of Kashmir. दोस्तों, आजादी से आज तक शायद ही ऐसा कोई दिन हो जब कश्मीर चर्चा में नहीं रहा हो। कश्मीर में सेपरेटिज्म के रूट्स काफी पुराने हैं, लेकिन 90s का दशक वर्स्ट डेकेड बनकर उभरा। कश्मीर में सेपरेटिस्ट डिमांड 1980s में ही बढ़ने लगी थी, पर 90s की बिगड़ती सिचुएशन का सबसे बड़ा कारण 1987 का जेएनके असेंबली इलेक्शन था। 1987 इलेक्शन को रेडिकल लीडर्स जैसे सैयद सलाउद्दीन और यासीन मलिक ने रिग्ड बताकर कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर इलेक्शन कार्टेल चलाने का आरोप लगाया। सलाउद्दीन 1989 में हिजबुल मुजाहिदीन नाम के टेररिस्ट ग्रुप को ज्वाइन कर जल्दी ही उसका हेड बन गया और यासीन मलिक ने जम्मू और कश्मीर लिबरेशन फ्रंट या जेकेएलएफ को डोमिनेट किया। दो साल के अंदर अंदर इन रेडिकल नेताओं ने जेएनके में रेडिकलाइजेशन कर पॉपुलर सपोर्ट गेन किया और जेकेएलएफ कश्मीर वैली में सेपरेटिज्म का वैनगार्ड बनकर उभरा। ये ऑर्गेनाइजेशंस ओपनली कश्मीर को आजाद करने की मांग करने लगे और वाइड स्प्रेड पॉलिटिकल अप्रोर का जन्म हुआ। टेररिज्म और वायलेंस बढ़ा और मिलिटेंट्स की संख्या भी, और इन सब के पीछे हाथ था बॉर्डर पार से आईएसआई का। अपने टेररिज्म के अलावा जेकेएलएफ ने एक और खतरनाक काम किया। यह था कश्मीर में कम्युनलिज्म को हवा देना। 14 सितंबर 1989 को मिलिटेंट्स ने टीका लाल टपलू नाम के प्रोमिनेंट बीजेपी नेता और कश्मीरी पंडित को पब्लिकली मार दिया और शुरू हुआ एक series of targeted attacks against Kashmiri Pandits. Taplu की हत्या के बाद जेकेएलएफ ने श्रीनगर हाईकोर्ट के जज नीलकंठ गंजू की भी हत्या की और 1989 में होम मिनिस्टर मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी रुबैया सईद की किडनैपिंग भी। इस कम्युनलाइजेशन और डर के माहौल ने लाखों कश्मीरी पंडित्स को इंडिया के बाकी शहरों की तरफ माइग्रेट होने पर मजबूर कर दिया। इस राइजिंग मिलिटेंसी में पाकिस्तान सपोर्ट के चलते इंडिया और पाकिस्तान के रिश्ते भी खराब हुए। लेकिन कश्मीर के साथ एक और इवेंट था जिसने इंडिया पाक रिश्तों में खटास बढ़ा दी।
The nuclearisation of South Asia. वैसे तो इंडिया ने 1974 में ही ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा के तहत न्यूक्लियर टेस्ट कर खुद को न्यूक्लियर स्टेट बना लिया था, लेकिन न्यूक्लियर एम्बिशन अभी खत्म नहीं हुआ था। इसीलिए 11 से 13 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे के बीच पोखरण में इंडिया ने पाँच न्यूक्लियर बॉम्ब्स और टेस्ट किए अंडर ऑपरेशन शक्ति। इस टेस्ट ने इंडिया की कैपेसिटी को फर्दर बूस्ट करते हुए उसे 200 किलो टन्स के न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन वेपन्स की ताकत दे दी। उधर पाकिस्तान डेस्परेट था, इसीलिए पोखरण टू के दो हफ्ते बाद 28 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को ही पाकिस्तान ने भी चगाई बलोचिस्तान में पाँच न्यूक्लियर टेस्ट्स किए। इन टेस्ट्स के खिलाफ इंडिया और पाकिस्तान पर कई सैंक्शंस भी लगे। तो इस तरह से 1990s ने साउथ एशिया को न्यूक्लियराइज कर वर्ल्ड पॉलिटिक्स पर मेजर इंपैक्ट डाला। कश्मीर इंसर्जेंसी हो या न्यूक्लियर टेस्ट्स, सबने मिलकर इंडो पाक टेंशन्स को चरम पर पहुंचाया और डेकेड्स ओल्ड राइवलरी फिर से वॉर की तरफ इशारा करने लगी। Rising tensions and the Kargil war. दोस्तों, राइजिंग टेंशन्स का टिपिंग पॉइंट पाकिस्तानी ट्रूप्स का इंसर्जेंट्स के भेष में इंडिया में इन्फिल्ट्रेशन था। तीन मई 1999 को कारगिल के लोकल्स ने आर्मी को इन्फॉर्म किया कि कुछ इन्फिल्ट्रेटर्स इंडिया में एंटर कर रहे हैं। इंडिया ने मेजर ऑफेंसिव लॉन्च किया। बाद में एलओसी के अक्रॉस द्रास, काकसर और मुश्को सेक्टर्स में भी इन्फिल्ट्रेशंस रिपोर्ट हुए। पाकिस्तानी आर्मी ने इंडियन मिलिट्री पर अटैक्स शुरू कर दिए और कारगिल वॉर जोन बन गया। इंडियन एयरफोर्स ने इंडियन आर्मी को एक्टिव सपोर्ट देते हुए पाकिस्तान को बैकफुट पर ला दिया। इनिशियली पाकिस्तान इन्फिल्ट्रेशंस में अपने इन्वॉल्वमेंट को नकारता रहा, लेकिन परवेज मुशर्रफ और लेफ्टिनेंट जनरल अजीज खान के कॉन्वर्सेशन को इंडिया ने इंटरसेप्ट कर पाकिस्तानी इन्वॉल्वमेंट को एक्सपोज किया। दो न्यूक्लियर स्टेट्स के बीच ये लिमिटेड वॉर कब न्यूक्लियर बन जाएगा, इससे पूरी दुनिया सदमे में थी। सिचुएशन तब और खराब हुई जब यूएस इंटेलिजेंस को खबर मिली कि पाकिस्तान न्यूक्लियर वॉरहेड्स को बॉर्डर की तरफ मूव कर रहा है। ऐसे में यूएस प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन ने पाकिस्तान को डायर कॉन्सिक्वेंसेस की धमकी देकर उसे कारगिल से विड्रॉ करने के लिए कहा। इंडियन फोर्सेस के हाथों मैसिव अटैक्स और यूएस के डिप्लोमेटिक प्रेशर्स के चलते पाकिस्तान ने 5 जुलाई 1999 को कारगिल से विड्रॉल डिक्लेयर किया और इंडियन फोर्सेस ने सारे पोस्ट्स कैप्चर कर लिए। तो दोस्तों, ये थी 1990s की वो कहानी जब भारत ने यूथ के राइजिंग एस्पिरेशंस और ड्रीम से लेकर wide spread violence, war, assassinations सब कुछ देखा।